क्या आप जानते हैं, लगभग 75 साल पहले ही शोध करताओं या वैज्ञानिकों ने इस बात की पुष्टी की थी की इनसान एक बार में अस्तित्व में नहीं आता है, बलकि वह एक के बाद एक विकास के चर्णों से गुजरता है, हाला कि इसका उल्लेख 1400 साल से भी पहले पवित्र कुरान में किया गया था डॉट वह आपकी माताओं के गर्भ में, अंधकार के तीन परदों में एक के बाद एक स्रिष्टी करके आपकी रचना करता है, सुरा अलजुमर 49 चैव आयत जबकि उसने तुम्हें अलग-अलग चर्णों में पैदा किया है, सुरा नूह 71 चौदह आयत